Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूं Pragati. तो आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो लेके आई हूं, जिसमें कि मैं आपको भाई और भाभी के लिए राखी बनाना बताऊंगी, जो कि पेयर वाली राखी होती है, वही आज हम इस वीडियो में बनाएंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा इनमें से सबसे अच्छी राखी आपको कौन सी लगी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के notifications आपको सबसे पहले मिल पाएँ। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी फेस्टिवल सीज़न आ रहा है, तो फेस्टिवल सीज़न से रिलेटेड मैंने अपने चैनल पर और भी कई वीडियो बनाए हैं, जिसकी पिक्चर्स अभी आपके सामने शो होंगी, जिसमें कि है जैसे कि फ्लावर की रंगोली बनाना है, जैसे कि जन्माष्टमी आ रही है उसके लिए झूला, Laddu Gopal की ड्रेस और लड्डू गोपाल का बेड, और गणेश चतुर्थी, नवरात्रि से रिलेटेड वीडियो, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं जाके। तो चलिए आज का वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फर्स्ट वाली राखी को बनाने के लिए मेरे पास यहाँ पर कुछ पुराने मोती पड़े थे और ये मौली यानी कि कलावा भी बोलते हैं, जो हम पूजा में इस्तेमाल करते हैं, उसी का यूज़ करेंगे। और मैंने यहाँ पर ये कि शीट ली थी, ट्रांसपेरेंट शीट आती है प्लास्टिक की, उसी को मैंने कट कर लिया है सर्कल शेप में। और बस इस पर हम फेविकॉल लगा लेंगे और फेविकॉल लगाने के बाद अपनी मौली है जो हमारी यानी कि कलावा जो हम पूजा में यूज़ करते हैं, उसको यहाँ पर सर्कल शेप में पूरे इसको कवर कर लेंगे। मैंने यहाँ पर इस ट्रांसपेरेंट शीट को सर्कल शेप में कट किया है। ज़रूरी नहीं है आप भी सर्कल शेप में यूज़ करें, आप इसको ट्रायंगल में, स्क्वायर में, कैसे भी गोल चकोर कैसे भी बना सकते हैं इस राखी को, जैसा कि आप इसको शेप देना चाहें। तो बस यहाँ पर हमें इतना ही करना है, इस कलावा को यानी कि मौली को इसमें पूरा कवर कर लेना है। उसके बाद बैक साइड में इसको लगाने के लिए यानी कि बांधने के लिए जो हम डोरी लगाते हैं, तो उसी में से हम कलावा में से इसको कट कर लेंगे और बैक साइड में फेविकॉल लगा के ये यहाँ पर पीछे हम इस तरीके से इसको स्टिक कर देंगे। तो बांधने के लिए हमारा ये अच्छे से रेडी हो चुका है। पीछे से आप किसी तरह का कोई भी कपड़ा लगा सकते हैं। और बस इसको फाइनल टच देने के लिए हम यहाँ पर एक सतिया लगा रहे हैं। मेरे पास ये सतिया पड़ा था, ये पैंडल में था और ऊपर का इसका पैंडल जो था वो टूट गया था, तो मैंने उसको इसमें यूज़ कर लिया है। आप कोई भी कुंदन, मोती या फिर कोई भी स्टोन अगर आप लगाना चाहें, उससे ऊपर का जो एरिया है उसको डेकोरेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ज़रूरी नहीं है मैंने यहाँ पर इस तरह से लगाया है तो आप भी ऐसे ही लगाएं। और साइड में बस हम कुछ मोती लगा लेंगे और ताकि मोती हमारे निकले ना, तो हम यहाँ पर एक टाइट नॉट बना लेंगे जिससे कि मोती बाहर ना आए। तो ये देखिए कितनी सुंदर और इजी beautiful rakhi हमारी रेडी हो चुकी है। तो चलिए ये भाई की राखी तो रेडी हो चुकी है। अब हम भाभी के लिए राखी बनाना स्टार्ट करते हैं, जो कुछ इस तरह की आती है। यहाँ पर मैं हाथ में बांधने के लिए जो लटकन वाली राखी होती है उसी टाइप की राखी बना रही हूँ।
तो इस राखी को बनाने के लिए मेरी साड़ी की एक टूटी हुई लटकन मेरे पास पड़ी थी, तो उसी को मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप टाइप आपके पास इस टाइप की कोई लटकन नहीं है तो आप घुंघरू वगैरह ले सकते हैं और कोई भी प्लास्टिक रैप ले के इस तरह का कोई भी कोन बना के ऊपर उस पर ये कलावा या फिर जिसको मौली बोलते हैं वो लगा सकते हैं। इसको रैप कर देंगे पूरा हम मौली से और नीचे ये घुंघरू लगा देंगे। अगर आपके पास ये इस टाइप का लटकन वाला कोई पार्ट नहीं है तो आप घुंघरू यूज़ कर सकते हैं और वो घुंघरू इसमें लगाकर इस तरीके से इसको बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो बस ये हमारी राखी लगभग कंप्लीट ही हो चुकी है। मैंने यहाँ पर वाइट और ये येलो कलर के मोती का यूज़ किया है लास्ट में, और यहाँ पर बस मैं एक नॉट लगा लूँगी, यानी कि गांठ लगा लूँगी, जिससे कि हमारी जो ये मोती हैं बाहर ना आए। आप इसको ऐसे भी हाथ पे बांध सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसको किसी कंगन या फिर किसी चूड़ी के नीचे भी बांध सकते हैं, उसमें भी काफ़ी अच्छी लगती है। तो देखिए बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से ये भाई और भाभी की हमारी राखी रेडी हो चुकी है। तो चलिए आइए अब चलते हैं नेक्स्ट राखी की तरफ। नेक्स्ट राखी को बनाने के लिए मैंने ये वाइट रंग की वूल ली है और ये सर्कल शेप वाला रिंग लिया है। ये जो सर्कल टाइप का रिंग आप देख रहे हैं ये मेरे इयरिंग से निकल गया था, तो उसी का मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। अगर इस टाइप का कोई रिंग आपके पास नहीं है तो आप किसी प्लास्टिक शीट का यूज़ कर सकते हैं, मोटी वाली जो शीट आती है उस टाइप से इस सर्कल को कट करके बना सकते हैं। अगर आपके पास वो भी अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी मोटा वाला कार्डबोर्ड ले सकते हैं और उससे इस टाइप का रिंग बनाकर रेडी कर सकते हैं। और मैंने वूल की भी यहाँ पर थ्री लेयर ली है, जिससे कि इसको कवर करना बहुत ही ईजी हो जाएगा। थ्री लेयर में बहुत ही जल्दी और ये फटाफट रेडी हो जाएगा। और फेविकॉल की हेल्प से हम इसी तरीके से पूरा इसको कवर कर लेंगे रिंग को। इस राखी को मैं यहाँ पर, ये भाभी के लिए राखी बना रहे हैं, इस राखी को मैं यहाँ पर पर्पल और वाइट कलर के कॉम्बिनेशन में बना रही हूँ। तो मेरे पास एक ये बड़ा वाला मोती पड़ा था पर्पल कलर का, तो मैंने उसी को ले लिया है। और लेने के बाद, मोती डालने के बाद मैं यहाँ पर दो तीन नॉट लगा लूँगी, जिससे कि ये मोती बाहर ना निकले। उसके बाद मैंने इसमें उसी के साथ एक वाइट रंग की वूल को और ऐड कर लिया है, जिससे कि हम उसको हाथ में बांध सकें। और मेरे पास ये कुछ पर्पल कलर के फ्लावर पड़े हुए थे जो किसी चीज़ में निकले थे, तो इसी को मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। दोनों फ्लावर को मैं बैक और फ्रंट दोनों में लगाऊंगी, जिससे कि अगर हमारी राखी इधर उधर घूमती भी है तो दोनों साइड सेम पैटर्न दिखाई देगा। यहाँ पर मैंने इस राखी को बनाने के लिए ग्लू गन का यूज़ किया है, क्योंकि ग्लू गन से कोई भी चीज़ हम बनाते हैं वो एकदम से अच्छे तरीके से फिक्स हो जाती है और निकलती नहीं है। अगर आपके पास ग्लू गन नहीं है तो आप फेवी बॉन्ड का यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छे तरीके से आप राखी बना सकते हैं। और अगर आप वो भी यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो इस राखी को तो आप सुई धागे से भी बना सकते हैं। इसको प्रॉपर सुई धागे से हम यहाँ पर स्टिच कर सकते हैं।
बस राखी को फाइनल टच देने के लिए मैंने यहाँ पर मेरे पास ये रेड कलर के स्टोन पड़े थे। अगर आपके पास स्टोन ना हो तो आप मोती का यूज़ कर सकते हैं, और या फिर अगर आप मोती या स्टोन कुछ भी नहीं लगाना चाहते तो एज इट इज़ इस राखी को हम ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए हमारी ये भाभी की राखी बिल्कुल ईजी तरीके से रेडी हो चुकी है। और आप इसको चाहें इस तरीके से ऐसे हाथ में भी बांध सकते हैं, और आप चाहें तो किसी भी जो बैंगल होती है या कोई भी कंगन होता है उसमें भी आप इसको फिक्स कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इसको कैसे यूज़ करना चाहते हैं। तो मैंने इस राखी को कुछ डिफरेंट तरीके से बनाने की कोशिश की थी और वो काफ़ी अच्छी भी लग रही है। अब नेक्स्ट हम भाई के लिए राखी प्रिपेयर करते हैं इसी कॉम्बिनेशन की। तो मैं यहाँ पर ये मेरे इयरिंग्स में जो इस तरह की जो पॉली आती है नीचे, यानी कि प्लास्टिक शीट आती है, उसका यूज़ किया है। इसको मैंने सर्कल शेप में कट कर लिया है। उसके बाद अगेन हम यहाँ पर वूल का यूज़ कर रहे हैं। पीछे बैक की डोरी को हम यहाँ पर इस तरीके से स्टिक कर लेंगे और पीछे एक कपड़ा लगा लेंगे। और यहाँ पर मैं फिर से ये पर्पल कलर के फ्लावर का यूज़ कर रही हूँ। तो मुझे यहाँ पर गोल्डन कलर का ये कुछ अच्छा नहीं लग रहा, तो मैंने सोचा इसको कवर कर दिया जाए। तो मैंने यहाँ पर ये रेड कलर का रिबन यूज़ किया है। थोड़ा सा रिबन का पार्ट कट करके उसको मैंने यहाँ पर ग्लू गन से कवर कर दिया है। और साइड में बस मैं वही यहाँ पर ये फ्लावर लगा रही हूँ पर्पल कलर के। और बीच में मेरे पास ये अल्फ़ाबेट बी का एक पेंडल था, तो वो निकल गया था, तो उसमें से काफ़ी स्टोन भी निकल गए थे, तो मैंने उस पर गोल्डन कलर कर दिया था और ये बी वाला अल्फ़ाबेट लगा दिया, यानी कि भाई। और बस साइड में डेकोरेशन करने के लिए हम यहाँ पर दो या तीन मोती यूज़ करेंगे, वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। वाइट रंग का मोती, रेड कलर का मोती या फिर गोल्डन कलर का मोती, आप कोई भी साइड में तीन या चार मोती यहाँ पर डाल दें तो ये राखी भी हमारी बिल्कुल रेडी हो जाएगी इस तरीके से। और बस मैंने यहाँ पर स्टोन भी यूज़ कर लिया, आप चाहें तो इसको ऐसे भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये चार स्टोन लगा दिए हैं साइड में वाइट रंग के। तो बस ये हमारी राखी रेडी हो चुकी है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको इनमें से कौन सी राखी सबसे अच्छी लगी है। देखिए भाई और भाभी दोनों की राखी बिल्कुल यूनिक तरीके से मैंने यहाँ पर रेडी करके दिखाई है। नेक्स्ट राखी को बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। इसके लिए मैंने यहाँ पर मेरा एक ये इयरिंग है, यानी कि टॉप्स था, वो टूट गया था, उसका मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। इसके लिए आप कुछ भी ले सकते हैं, जैसे कि आपको कोई भी ब्रॉच हो या कोई भी साड़ी बिन हो, वो टूट जाता है तो उसको आप राखी बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। वही मैंने इसमें किया है। और पीछे मैंने एक प्लास्टिक शीट लगा दी है और यहाँ पर मैं रेड कलर की वूल का यूज़ कर रही हूँ थ्रेड के लिए। आप चाहें तो मौली या कलावा भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये रेड कलर का लगाने के बाद पीछे मैंने यहाँ पर कपड़ा लगा दिया है, जिससे कि अच्छे से फिक्स हो जाए और ये चुभे नहीं। तो कपड़े से काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा, बैक में अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है। तो बस अब यहाँ पर साइड में आप यहाँ पर थोड़े से मोती लगा लीजिए या कोई फ्लावर लगा लीजिए। बस तो इस तरीके से आपकी ये राखी बनकर रेडी हो जाएगी। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूँगी कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है।